इफिसियों की पत्री उसका चार अध्याय उसका उनतीस और तीस। सो यहां पर लिखा है, सब जन सुने, कोई गंदी बात तुम्हारे मुख से ना निकले, कोई गंदी बात तुम्हारे मुंह से ना निकले, पर आवश्यकता के अनुसार वही जो उन्नति के लिए उत्तम यानी अच्छा हो, ताकि सुनने वालों पर, ताकि उससे जो आपका वचन आपकी जुबान से निकलता है सुनने वालों पर अनुग्रह हो सके। सब जन बोलिए आमीन। तीस पद पढ़ेंगे, क्योंकि जब आप गंदी बात अपने मुख से निकालते हैं तो यहां पर लिखा है, और परमेश्वर की आत्मा को यानी पवित्र आत्मा को जिसे आपने पाया है उसे शोकित मत करें, जिससे तुम पर छुटकारे के दिन के लिए छाप दी गई है। सब जन बोले आमीन, आमीन। आपके जुबान से कोई भी गंदी बात ना निकले। अच्छा, एक साधारण सी बात मैं आपसे पूछता हूं, कितने लोगों को मालूम है गंदी बात क्या है? गंदी बात जुबान से जब कोई बोलता है या फिर आप पहले ही खुद बोलते थे, कितने लोगों को मालूम है गंदी बात क्या है? हाथ उठा के बताएं। ठीक है, मालूम है। जब आपको मालूम है ये गंदी बात है तो आप उसको अपनी जुबान से क्यों बोलते हैं? इसका मतलब कि आप गंभीर नहीं हैं जीवन के लिए। और जो व्यक्ति जिस वस्तु के लिए गंभीर नहीं है वो अपने जीवन में कभी भी उसका प्रभाव नहीं पा सकता। एक पढ़ने वाला लड़का या फिर लड़की अपनी पढ़ाई के प्रति यदि गंभीर नहीं है तो अपने जीवन में कभी भी वो सफलता को नहीं पा सकता, यानी कभी भी कोई जॉब नहीं कर सकता। लेकिन जब एक पढ़ने वाला लड़का या लड़की अपने पढ़ाई के प्रति गंभीर है तो वो अपने जीवन में सफलता को पाता है और जल्दी पाता है। वैसे ही जीवन का हर क्षण जो आपके दिनचर्या में आता है, हर जीवन का वो हर क्षण जो आपके दिनचर्या में आता है उसके प्रति आप गंभीर रहें। जो गंभीर रहता है वही उसका प्रतिफल पाता है। जैसे पढ़ने वाला लड़का अपनी जॉब को पाता है, जैसे काम करने वाला व्यक्ति प्रमोशन पाता है, जैसे कमाने वाला व्यक्ति अच्छा धन प्राप्त करता है, जैसे एक किसान अच्छी खेती के लिए मेहनत करता है, वैसे ही आपको अपने जीवन के प्रति, अपनी जुबान के प्रति गंभीर रहना है। कितने लोगों ने धान की खेती कर चुके, वो लगा चुके अपने धान को? क्या आप लापरवाह हैं अपनी खेती के प्रति?
जब से आपने धान के बीज जो थी, आपने जिसे हम बेहन बोलते हैं, आपने उसको छीटा, आपने उसको समय समय पर पानी दिया कि नहीं? ध्यान से सुने, समय समय पर आपने पानी दिया, उसको प्रतिदिन आप देखने जाते थे कि नहीं? यदि एक दिन आप देखने नहीं जाते तो आपको लगता है कि चलो देर हो गई आध दिन में, शाम को ही जाते, एक चक्कर लगा के आते, क्योंकि इसमें कोई जानवर आके उसको खा गया होगा तो दिक्कत होगी। सही है कि नहीं? धान की खेती करने के प्रति आप गंभीर हैं, क्योंकि आपको मालूम है यदि इसकी खेती मैं गंभीरता से नहीं करूंगा तो मेरे पास खाने के लिए अनाज नहीं होगा। उससे ज्यादा आपको अपनी जुबान के प्रति गंभीर होना है, क्योंकि जो भी इसका इस्तेमाल करना नहीं जानता, आपकी धान तो आपके पास होगा लेकिन आपका शरीर खाने की योग्य नहीं रहेगा। खेती के लिए आप गंभीर हैं, बहुत अच्छा है। पढ़ाई के लिए आप गंभीर हैं, बहुत अच्छा है। उससे ज्यादा आप गंभीर रहें अपनी जुबान के प्रति, क्योंकि जो इसे जैसा इस्तेमाल करता है वैसा प्रतिफल पाता है। यदि आप अच्छे काम के लिए इस्तेमाल करेंगे, आप अच्छी सफलता को, आशीष को, जीवन को आप अपनी जुबान के द्वारा उसके प्रभाव को आप देखने पाएंगे। इसका मतलब कि आपको परमेश्वर के जुबान के प्रति, परमेश्वर के दास के जुबान जो आपके लिए वचन निकलते हैं उसके प्रति, और खुद के जीवन के लिए यदि आप अपनी जुबान से गंभीर हैं, समझदार हैं, इसे इस्तेमाल करना जानते हैं, तो इसका प्रतिफल आज से, आज के दिन से आप कई गुना, अब तक जो देखते थे उससे कई गुना आप अधिक देखने पाएंगे, विश्वास के साथ। आमीन।